नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। दोस्तों, मैं करुणा आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ CBSE की नई अपडेट। जो विद्यार्थी 10th और 12th की बोर्ड परीक्षा देने वाले हैं तो उन्होंने बोर्ड परीक्षा दिन के लिए महत्वपूर्ण गाइडलाइंस जारी कर दी है। क्या गाइडलाइंस हैं, CBSE किस तरह से इस बार परीक्षा लेने वाला है, वो जानने के लिए आप बने रहें शिक्षा प्रवाह के साथ। बेटा, अगर आपने अभी तक भी शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि इस तरह की अपडेट और इसके अलावा आपके model test paper, practice paper, result, marking scheme, syllabus, ये सब आपको मिल सके। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। Central board of secondary education CBSE की टर्म टू परीक्षा 26 अप्रैल 2022 से शुरू होने वाली है। आप सभी विद्यार्थियों को ये बात पता है। इसके अलावा दसवीं और बारहवीं के 34 लाख छात्र इस बार परीक्षा देने वाले हैं। इसको लेकर के CBSE ने कुछ गाइडलाइंस जारी की हैं। उसने परीक्षा केंद्रों पर सख्ती कम कर दी है, यानी कि CBSE इस बार परीक्षा केंद्रों पर कम सख्ती रखेगा एग्जाम के दिनों में। फर्स्ट पॉइंट है यहाँ पर कोविड दिशा निर्देशों में ढील की गई है। CBSE ने एक कक्षा में 18 छात्रों को बैठने की अनुमति दी है, जो कि टर्म फर्स्ट में सिर्फ 12 विद्यार्थी बैठे थे एक कक्षा में। ठीक है, अब आप लोग एक क्लासरूम में 18 विद्यार्थी बैठ सकते हैं। सेकेंड है बेटा, कोविड के पुराने नियम जैसे कि सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क और जो आपका टेम्परेचर चेक होता था वो अभी भी होगा, टर्म टू की परीक्षा में भी होगा और उसके बाद आपको एंट्री दी जाएगी। थर्ड है बेटा, गोपनीय सामग्री का जो है संचालन उचित रिकॉर्ड सुनिश्चित करने के लिए प्रत्येक चरण में गोपनीय सामग्री की जियो टैगिंग अनिवार्य है। ठीक है बेटा, तो चेकिंग आपकी होगी कि आप लोगों के पास कुछ एक्स्ट्रा सामान ना हो। फोर पॉइंट में CBSE कहती है कि परीक्षा को सुचारू रूप से सुनिश्चित करने के लिए बोर्ड थ्री स्टेप वेरिफिकेशन प्रक्रिया को फॉलो करेगा। फिफ्थ पॉइंट है बेटा, परीक्षा केंद्रों का पूरा कामकाज केंद्र अधीक्षक द्वारा ही संभाला जाएगा, यानी कि जो सेंट्रल पे जिस स्कूल में जिस बिल्डिंग में आपका एग्ज़ाम होगा वही लोग उस परीक्षा केंद्र का पूरा कामकाज संभालेंगे। आमतौर पर स्कूल का प्रधानाचार्य उसका अधीक्षक होता है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि स्कूल के प्रिंसिपल ही वहाँ के मेन अधिकारी हों, किसी और को भी CBSE वहाँ पे रख सकते हैं। पॉइंट नंबर सिक्स बेटा, CBSE कक्षा दसवीं बारहवीं की टर्म टू परीक्षा 2022 दो घंटे की होगी। ठीक है, जो सुबह साढ़े दस बजे से दोपहर साढ़े बारह तक होगी। आप सभी को अपनी टाइमिंग पता है।
पॉइंट नंबर सेवन, छात्रों को निर्धारित परीक्षा केंद्र पर सुबह साढ़े नौ बजे आपको रिपोर्ट करना होगा, दस बजे तक बैठना होगा, यानी कि आप साढ़े नौ तक अपने सेंटर पे चले जाएं, दस बजे तक अपनी सिटिंग ले लें। दस बजे के बाद स्कूल गेट की एंट्री बंद हो जाएगी, मतलब आपके परीक्षा केंद्र पर एंट्री नहीं मिलेगी दस बजे के बाद। तो इस कारण से आप सभी को कोशिश करनी है कि आप साढ़े नौ ही एग्ज़ाम सेंटर पर चले जाएं। पॉइंट नंबर एट, छात्रों को प्रश्न पत्र और आंसर शीट दस बजे आपको दे दी जाएगी, यानी कि एग्ज़ाम से आधा घंटा पहले, ताकि आप उत्तर पुस्तिका को ध्यान से भर सकें, प्रश्न पत्र को अच्छे से देख सकें। बीस मिनट का टाइम आपको पेपर पढ़ने के लिए भी दिया जाएगा CBSE की तरफ से। परीक्षा हॉल में प्रवेश CBSE रोल नंबर प्रवेश पत्र दिखाने पर ही होगा, यानी कि आप सभी को ये चीज़ तो खैर जनरल सी बात है कि आपको अपना रोल नंबर लेकर के जाना पड़ेगा, उसके बिना आपको स्कूल में एंट्री नहीं दी जाएगी। और आपके रोल नंबर पे आप जिस स्कूल से संबंधित हैं उस स्कूल के प्रधानाचार्य के साइन होने चाहिए। बिना हस्ताक्षर किए हुए प्रवेश पत्र, यानी अगर प्रिंसिपल ने उस पर साइन नहीं कर रखा है तो इस तरह के एडमिट कार्ड को स्वीकार नहीं किया जाएगा और छात्रों को प्रवेश से रोका जा सकता है। ठीक है बेटा, छात्रों और उनके अभिभावकों को, को यह सलाह दी जाती है कि निर्देश के अनुसार ही परीक्षा हॉल में जाए। तो बेटा ये थी कुछ गाइडलाइंस जो CBSE ने जारी की हैं बोर्ड परीक्षा वाले दिन के लिए। टर्म टू की बोर्ड परीक्षा जो होने वाली है छब्बीस अप्रैल से। दोस्तों आशा करती हूँ आपको वीडियो यूज़फुल लगी होगी, पसंद आई होगी, तो आप मेरी वीडियो को लाइक कर देना और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना। और बेटा अगर आपने shiksha pravah को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले shikshapravah को सब्सक्राइब भी कर लेना।